नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं haryana_police_constable भर्ती, जिसका अभी रिटर्न का रिजल्ट आ चुका है और पीएसटी चल रही है, तो इसकी फाइनल cut off क्या रहेगी इसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जो साथी इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, इसके थंबनेल में मैंने ये चीज़ इसलिए लिखी है, वहम में मत रहना। ये क्यों लिखी है? क्योंकि इसमें मैं एक चीज़ तो क्लियर कर देना चाहूँगा, यदि आपके पास एक्स्ट्रा नंबर होते हैं जो वो नहीं है तो बेशक आप हंड्रेड बाई हंड्रेड यानी कि सौ के सौ क्वेश्चन भी सही कर दोगे तो भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा ये मैं आपको बता देता हूँ। अब जो परसेंटेज मेथड है, जैसे आपने फीमेल कांस्टेबल में का रिजल्ट है वो देखा होगा, उसमें क्या है, जैसे आपने अगर हंड्रेड क्वेश्चन भी सही कर दिए या नब्बे भी सही कर दिए, कितने भी सही कर दिए, फिर भी आपका जो स्कोर है वो कितना बनेगा, हंड्रेड परसेंट बनेगा। लेकिन फीमेल कांस्टेबल में क्या था, आपके जो एक्स्ट्रा मार्क है वो उसके बाद ऐड किए गए हैं, यानी कि आपके रिटर्न का जो परसेंटेज है उसके बाद आपका जो है एक्स्ट्रा नंबर है वो ऐड किए गए हैं। तो इससे क्या हुआ था, जैसे आठ नंबर एक्स्ट्रा होंगे तो एक सौ आठ पे cut off गई थी। अब आप एक आइडिया लगाइए, तीन लाख सतहत्तर हज़ार कैंडिडेट ने पेपर दिया है, तो उसका एक परसेंट हम बात करें तो कितने हो गए, लगभग सैंतीस सौ के आसपास, और लगभग डेढ़ परसेंट की बात करें तो हमारे पचपन सौ के आसपास हो जाएंगे। तो मान के चलो यदि डेढ़ परसेंट जो कैंडिडेट है वो सारे पचपन सौ में आ गए तो जो परसेंटेज का मेथड है वो कितने पे जाएगा, वो जाएगा आपका अट्ठानवे पॉइंट पाँच पे, यानी कि रिटर्न में से अट्ठानवे दशमलव पाँच जो है आपकी परसेंटेज आ गई। इसके बाद क्या होगा, जो एक्स्ट्रा नंबर वाले हैं वो नंबर इसमें ऐड किए जाएंगे। अब आप सोचो जो अड़तीस हज़ार पाँच सौ कुछ कैंडिडेट है जो पीएसटी में सेलेक्ट हुए हैं, उसमें से पचपन सौ कैंडिडेट ऐसे ज़रूर मिल जाएंगे जिनके आठ से नौ नंबर एक्स्ट्रा होंगे। ये मैं आपको बिल्कुल क्लियर बता रहा हूँ। तो आठ से नौ इसमें ऐड करोगे तो लगभग आपका क्या होगा, एक सौ छः से एक सौ सात के आसपास पहुंच जाएगा। मतलब कहने का क्या है, जैसे मैक्सिमम जो नंबर है, चाहे वो सत्तर हो, चाहे वो साठ हो, चाहे जितने भी हो, जिसको हंड्रेड परसेंट माना जाएगा हर एक शिफ्ट में, उसके बाद यदि आपके आठ से नौ मिनिमम एक्स्ट्रा नंबर नहीं है तो आप बेशक पीएसटी के लिए ना जाएं। यदि नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग ये रिज़ल्ट निकाला जाएगा, और अभी तक तो यही न्यूज़ है कि रिज़ल्ट है वो इसके अकॉर्डिंग ही निकाला जाएगा। ये मैं आपको बता देता हूँ, ये चीज़ आप भी समझ सकते हो, बताने की ज़रूरत भी नहीं है। चाहे किसी भी तरीके से, चाहे cut off कितनी भी जाए, जो परसेंटेज है वो कितनी रहेगी, अट्ठानवे दशमलव पाँच ही रहेगी इस मेथड से, चाहे कुछ भी हो जाए। अट्ठानवे दशमलव पाँच है वो रिटर्न की रहेगी। उसके बाद क्या होगा, आपके एक्स्ट्रा नंबर है वो जुड़ेंगे, और एक्स्ट्रा नंबर है नॉर्मली आप सभी को पता है नौ नंबर तो हर एक कैटेगरी में जुड़ते ही जुड़ते हैं, तो आठ से नौ यदि जुड़ते हैं तो वो एक सौ छः सात प्लस ही जाएगी cut off है वो। तो यदि आप हंड्रेड परसेंट वाले स्कोर में भी आते हैं तो भी आपको कितने चाहिए, छः से सात नंबर एक्स्ट्रा चाहिए ही चाहिए। बेशक आपने सत्तर क्वेश्चन सही किए, बेशक आपने अस्सी किए, बेशक आपने सौ किए। तो ये कुछ अजीब टाइप का मेथड है HSSC अपना रही है। इसके बारे में भी आपकी क्या राय है आप ज़रूर बताएं। आपके अकॉर्डिंग क्या ये सही है या गलत है ये भी आप ज़रूर बताएं। यदि बात करें, मैं अपनी राय दूं तो मेरे हिसाब से ये जो मेथड है परसेंटेज वाला मेथड बिल्कुल गलत है। इससे क्या होगा, मेहनत करने वाले बच्चे हैं उनका बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है, क्योंकि इस मेथड से जैसे फीमेल कांस्टेबल में हुआ है सेम इसमें भी ऐसा ही होने वाला है। पचास क्वेश्चन वाले का तो फाइनल में भी सिलेक्शन होगा और सत्तर या अस्सी क्वेश्चन वाला है वो फाइनल में रह सकता है। ये चीज़ आप जिस दिन फाइनल रिजल्ट आएगा उस दिन भली भांति जान जाओगे। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इसके बारे में आपकी क्या राय है ये भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।